आप Indian team का हिस्सा कैसे बन सकते हैं, चाहे वो मेंस टीम है चाहे विमेंस टीम है। प्रॉपर एक बात करने वाले हैं आज आपको कुछ फैक्ट्स, अपने एक्सपीरियंसेस, अपनी कन्वर्जेशंस Indian team के कुछ प्लेयर से मैंने बात की और कुछ अकेडमीज़ के से एसोसिएटेड लोगों से मैंने बात की है, तो आपको बहुत ही एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करना चाहने वाला हूँ। आप एक Indian football team में कैसे ज्वाइन कर सकते हैं, how to play for India या फिर Indian football कैंप तक आप कैसे पहुँच सकते हैं। तो इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखना। और आपकी स्क्रीन पे मैं एक स्क्रीनशॉट शेयर कर रहा हूँ और एआईएफएफ की ऑफिशियल वेबसाइट पे ये स्क्रीनशॉट आपको मिल जाएगा, इसको आप पढ़ सकते हैं और इसी में से आपको रीड करके और अपने एक्सपीरियंस उसमें ऐड करके आपको कुछ चीज़ें मैं बताऊंगा ताकि आपको एक पाथ, आपको एक रास्ता, मार्गदर्शन कर पाऊँ जिसकी यंग प्लेयर्स में काफ़ी कमी रहती है, उनको गाइड करने के लिए कोई होता नहीं है और ऐसा हमारे साथ भी हुआ है और बहुत सारे लाखों बच्चों के साथ ऐसा हो रहा होगा। So today I will try to give you few information, कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ, तो ज़रूर देखना एंड तक और आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा कि आपको नेक्स्ट स्टेप करने क्या है और आपको स्टेप्स इनके लिए क्या क्या करना है वो आप कमेंट्स में मुझे बताना कि आपको किस किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए, सब मैं बनाऊंगा, बट इस टॉपिक को आप सही से समझना, ठीक है। ये स्क्रीनशॉट मैंने आपको दिखा दिया है और ये जो डायग्राम है इसके बारे में आपको लास्ट में डिस्कस करूंगा। पहले जो नीचे कुछ एक दो पैराग्राफ लिखे हुए हैं वो मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। आप इसको रीड कीजिएगा, मैं आपको समझा रहा हूँ। The All India Football Federation conducts a scouting program through a network of scouts. All India Football Federation जो कि इंडियन India की football organisation, football body है, वो स्काउटिंग प्रोग्राम कंडक्ट करता है, ठीक है, through a network of scouts spread across the country. Country में स्काउट्स होते हैं। अब स्काउट्स क्या होते हैं अपनी प्रीवियस वीडियो में बता चुका हूँ। वो प्लेयर्स को एक टाइप से एक टाइप से सिलेक्टर होते हैं, ठीक है, जो नोटिस करते हैं आपकी गेम को और आपको आपको जो मतलब किसी भी टीम के लिए सिलेक्शंस में स्काउट्स एसोसिएटेड होते हैं, ठीक है। अब स्काउट्स प्लेयर को वॉच करते हैं रिक्वायरमेंट के हिसाब से। अब रिक्वायरमेंट है कि आपको इस टाइप के प्लेयर चाहिए, इस पोजीशन के प्लेयर चाहिए, वो होती है एक कोच की, ठीक है, requirement of a coach of a respective Indian national team. Respective Indian national team का मतलब ये है कि मेल और फीमेल और अलग अलग एज ग्रुप्स। अब आपको पता होगा अलग अलग एज ग्रुप्स के अंडर सेवनटीन आपने सुना होगा, अंडर एटीन सुना होगा, अंडर ट्वेंटी थ्री, ऐसा मतलब एज ग्रुप्स के और नेशनल टीम्स उसके हिसाब से, मतलब रिक्वायरमेंट के हिसाब से, एज ग्रुप के हिसाब से जो उनको रिक्वेस्ट आती है उस क्राइटेरिया के वो प्लेयर को स्काउट यानी कि गेम्स में होते हैं वो, ठीक है। तो मैं आपको आगे समझाऊंगा, अभी पूरा सुनना। Coaches may invite players to the national camp for further trials based on the recommendation shared by the scouts. अब जो स्काउट्स होते हैं उनका काम है कि इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करना कोचेज को, जो नेशनल टीम के कोचेज है अंडर फिफ्टीन, जो अलग अलग Indian team के जो कोचेज है अलग अलग एज ग्रुप्स के या फिर नेशनल टीम के, उनको जो इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं उनको फिर ट्रायल्स के लिए वो बुलाते हैं, ठीक है। ये एक प्रोसेस है। इसके बाद स्काउटिंग इज कंडक्टेड. स्काउटिंग होती कहाँ है? Scouting is conducted across competition conducted by the AIFF, ठीक है। एआईएफएफ अलग अलग कंपटीशन ऑर्गेनाइज करता है, ठीक है, अभी उसके बारे में आपको बताऊंगा, उसके बेसिस पे स्काउटिंग होती है, ठीक है। और टूर्नामेंट्स क्या क्या हैं, sub junior, junior and senior national football championships, ठीक है, जो आपके होते हैं टूर्नामेंट्स नेशनल्स। उसके बाद कंपटीशन जो कि स्टेट टीम्स के होते हैं, sub junior, junior, elite, youth league. अब यूथ लीग के इतने ट्रायल अपडेट्स मैं शेयर करता हूँ आप लोग से, यूथ लीग जो ए I F F organise करती है, ठीक है। और इसके अलावा एक्रेडिटेड अकेडमीज के और क्लब्स के जो टूर्नामेंट्स होते हैं, A I F F accredited academies की लिस्ट मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, आप चैनल पे देख सकते हो, ठीक है। A I F F accredited academies अगर आपके आसपास कोई हैं जिनके ट्रायल्स होते हैं, मैं भी अपने अकेडमीज़ के ट्रायल अपडेट में अलग से मेंशन करता हूँ कि ए एफ अकेडमी है, इसमें आपको जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए। और A I F F accredited academies के, अ, से एसोसिएटेड लोगों से मेरी पहले भी बात हुई हुई है, और हाँ, वहाँ से अच्छे प्लेयर्स, अच्छे एक्रेडिटेड अकेडमीज जो होते हैं वहाँ से प्लेयर्स का के नाम जाते हैं इन ट्रायल्स के लिए या फिर इन कैंप्स के लिए, ठीक है। और इसके कहाँ था मैं, स्काउट्स में also be present at the competition conducted by district football association and state football association. इसीलिए मैं आपको गाइस इन्फॉर्म करता हूँ कि अपने कोचेस, अपने साथ के प्लेयर्स से आप कॉन्टैक्ट में रहें। आप आपके साथ गेम के साथ साथ आपके रिलेशंस के साथ भी काफ़ी बड़ा इंपैक्ट पड़ता है, क्योंकि आपको नॉलेज ही नहीं होगी किसी इवेंट की, किसी स्काउटिंग की, तो आप कैसे कर पाएंगे। तो आप अपने डी एफ ए के साथ हमेशा कॉन्टैक्ट में रहें, अपने स्टेट फुटबॉल एसोसिएशन के साथ, ठीक है। और यूनिवर्सिटी स्कूल एजुकेशन बॉडीज़ में भी ऐसा मतलब इन्फॉर्मेशन शेयर हो सकती है कि एक ट्रायल या फिर कोई कॉम्पिटिशन ऑर्गेनाइज होने वाला है, वहाँ पे स्काउटिंग हो सकती है, ठीक है, या फिर किसी प्राइवेट अकेडमीज में भी। Further, the national team scouting department conducts trial in different states on a periodic basis in association with the representative, uh, with the respected club states. Sorry, अभी, uh, हाल ही में आसाम में ट्रायल हुआ था, ए I F F के, uh, मेंस और विमेंस टीम के लिए ट्रायल हुआ था, मैंने ही अपडेट दिया था, तो ये उस चीज़ की बात कर रहे हैं, ठीक है। uh, अलग-अलग स्टेट के से कांटेक्ट करके, जैसे कि अभी असम में हुआ था वैसे ही असम स्टेट एसोसिएशन जो भी फुटबॉल एसोसिएशन था उनका, उससे कोऑर्डिनेट करके ए I F F ने अपना ट्रायल लिया था, ठीक है, ये इसका मतलब। इसके बाद, अ, state F As are encouraged to ensure the attendance of potential talents from all the districts within their states at the trials. For Indians living outside India and eligible to play for national team, the scouting team invites videos and documents. अगर कोई इंडियन, इंडियन सिटीजन बाहर की कंट्री या फिर कहीं और रह रहे हैं और स्काउटिंग में वो, अ, पार्ट लेना चाहते हैं, तो scouting at the rate the slash A F F dot com पे अपने डॉक्यूमेंट्स और वीडियोस को अपलोड करके वहाँ पे ट्राई कर सकते हैं। और ये जो जहाँ से मैं पढ़ रहा हूँ लेटर, इसका मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ज़रूर आप इसको एक बार चेक करना, ठीक है। और aspiring players are strongly advised to continuously participate in local competitions like A I F F baby league, inter school, inter college etcetera, इन सब में पार्टिसिपेट करना चाहिए, ठीक है। अब ये इजीली अंडरस्टूड है मैंने जो आपको बताया, ठीक है। In order to increase their chances for selection into the zonal, district, state level and age category. Obviously यार, अगर आप कॉन्टिन्यूसली अच्छे टूर्नामेंट्स खेलोगे तो आपका गेम और आपका कॉन्फिडेंस इंप्रूव होगा, तो आपके सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा हैं। This is in turn raises the chances of a player for being signed by a club to participate in AIFF Youth League. ये पूरी लाइन कोरिलेट कर रही है, ठीक है। ये इसी जो मैंने आपको बताया ये इसीलिए है ताकि इसके इससे चांसेस बढ़ जाते हैं, आपका गेम इंप्रूव होगा तभी आप एक क्लब लेवल तक अच्छा खेल पाएंगे, ठीक है। क्योंकि जो आपका स्टेट नेशनल्स होता है ये तो होना ही होता है हर साल, बट इसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा जाने के लिए आपको क्लब लेवल पे अच्छे सेलेक्ट होने के लिए आपको एक अच्छा कॉन्फिडेंस, अच्छा टेक्निक आपका होना चाहिए। एक टाइप से अगर आप कोई क्लब professional क्लब साइन कर रहा है तो आप एक प्रो लेवल के लिए जा सकते हो, तो वही है अगर आप प्रो लेवल तक आपको जाना है तो आपका गेम उस लेवल का होना भी चाहिए, ठीक है। Aspiring players and coaches are advised to always stay up to date with the activities conducted by the respected state FA so that deserving player do not miss out opportunities. अब यही चीज़ मैंने अपनी एक दो मिनट पहले मैंने बताया भी था कि आपको अपने गेम के साथ साथ अपने एफए के साथ, फुटबॉल एसोसिएशन के साथ कॉन्टैक्ट में रहना है, ठीक है। अब वही चीज़ यहाँ पे आगे बताई हुई है। Player, coaches and parents are advised to stay in touch with the general developments in the Indian football by following the AIFF official social media handles pages on Facebook, Twitter, Instagram, etc. Everyone, uh, अब गाइस आप लोग ऑलरेडी मैंने देखा है मेरे कई सब्सक्राइबर्स, कई लोग ऑलरेडी Indian football के पेजेस को शेयर, सब्सक्राइब, शेयर वगैरह करते हैं, अपडेट्स मुझे भी सेंड करते हैं वहाँ से जो मेरे पास नहीं होती, तो ये आपको रिकमेंड करता हूँ अगर आपने नहीं किया हुआ तो करें और इस वीडियो को ज़रूर शेयर करेगा इस, ठीक है, क्योंकि इन चीज़ों से काफ़ी लोग अनअवेयर रहते हैं, तो I रिक्वेस्ट आप लोग इन ऐसी चीज़ों को शेयर करें, इस पेज को शेयर करें, इसके स्क्रीनशॉट्स आप शेयर करें, साथ में मेरी इस वीडियो को भी आप शेयर कर सकते हैं, ठीक है। In all categories whether whenever possible, so to be familiar, become familiar with the technical, tactical and general level of of the national team. अब अगर आप अपडेट रहेंगे, आपको इवेंट्स के बारे में पता है, आप उसमें एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहे हैं, यानी कि आप फुटबॉल से in and out physically mentally connected हैं, आप प्रैक्टिस कर रहे हैं, आपको पता है AIFF Indian football team के साथ मतलब क्या क्या इवेंट्स हो रहे हैं, क्या क्या है, क्या क्या नहीं है, तो आप एक टाइप से गेम में इन्वॉल्व हैं, वहाँ से होती है आपकी डेवलपमेंट, और अगर वो डेवलपमेंट होगी तभी आप एक प्रोफेशनल उस लेवल तक खड़े हो पाएंगे उसमें, ठीक है। अब गाइस जो मैंने आपको टेबल समझाने की बात की थी, अब इसमें एक ट्रायंगल है, उसके अंदर छोटे छोटे ट्रायंगल्स है, तो हम शुरू करेंगे सबसे नीचे से। सबसे नीचे सबसे लेफ्ट में है गोल्डन बेबी लीग। अब गोल्डन बेबी लीग होती है छोटे बच्चों के लिए, ठीक है, इसके बारे में डिटेल में कभी किसी और दिन बात करेंगे, ठीक है। इसके बाद इंटर स्कूल कॉम्पिटिशन, ये अभी लोअर लेवल से अपर लेवल पे जाएंगे, मैं धीरे धीरे आपको एक्सप्लेन करूंगा। ये एक ही लेवल पे, ठीक है, पांच है, golden baby league, inter school competition, private academy matches, AIFF trials in states और अदर लोकल टूर्नामेंट्स, यहाँ पे आप पार्टिसिपेट करें, ठीक है। इसके बाद दो आते हैं इससे ऊपर, नेशनल स्टेट चैंपियनशिप, जैसे कि Santosh trophy, Hero junior NFC और हीरो सब जूनियर एनएफसी, ठीक है। इसके साथ में जो कैटेगरी है वो है national club competition, Hero elite league, Hero junior league, Hero sub junior league. अब मेरे कहने का क्या मतलब है, जो सबसे पहले लोअर लेवल के से सबसे लो में जो पाँच हैं वहाँ पे आप पहले खेलने की ट्राई कीजिए। वहाँ पे आप कॉम्पीट कर रहे हैं, अच्छा पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो आप उससे अपर लेवल के ट्रायल्स में अप्लाई, अप्लाई क्या ट्रायल्स में जाइए, वहाँ पे पार्टिसिपेट कीजिए, ठीक है। वहाँ पे अगर आप कुछ टाइम तक खेलते हैं, अच्छा पार्टिसिपेट करते हैं, तो आपको उससे ऊपर लेवल पे अपग्रेड करना चाहिए, जो कि है अ, हमारे जो प्रोफेशनल लीग है, Hero I League, Hero I S L, Hero second division, Hero Indian women's league. अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपकी ये चॉइस है, अगर आप inter school competition, baby league, private academy matches, A F F trials और अदर लोकल टूर्नामेंट्स में अच्छा करेंगे तो आपको वहाँ तक चांस मिल सकता है, जो कि हमारा सेकंड लेवल है, जो कि है नेशनल स्टेट चैंपियनशिप और नेशनल क्लब कॉम्पिटिशन, जो मैंने सेकंड लेवल पे बताया। अब सेकंड लेवल पे अगर आप अच्छा करेंगे तो आपको, अ, जो थर्ड लेवल है वहाँ पे आपको चांस मिल सकता है, जो कि है प्रोफेशनल लीग्स, जो आपके Hero I League, I S L second division, Indian women's league, क्योंकि यहाँ पे हर लेवल पे स्काउट्स है, वो आपको एक लेवल अपग्रेड करेंगे। अगर आप अच्छा कर रहे हैं तो आपको हो सकता है बेटर के लिए चांस दे। और सबसे टॉप पे आ रहा है आपका नेशनल टीम कैंप। तो I hope आपको स्टेप्स जो मैंने बताए, जो रूट मैप बताया, आपको क्लियर होगा कि लोअर लेवल पे आप अच्छा पार्टिसिपेट करेंगे तो आपको स्काउट्स वहाँ पे अगर नोटिस कर रहे हैं तो आपको उससे अपर लेवल पे कोशिश, अ, में आपको पार्टिसिपेट करने का चांस मिलेगा। अगर उस लेवल पे अच्छा कर रहे हैं तो आपको उससे अपर लेवल पे खेलने का, अ, पार्टिसिपेट करने का चांस मिल सकता है। तो ऐसा कभी नहीं होता कि आप अपने एकदम अपना स्कूल में फुटबॉल खेल रहे हैं और आप सीधा नेशनल कैंप में चले गए। आपने किसी भी, अ, प्लेयर का स्टोरी या फिर बायोग्राफी रीड की होगी तो वो ऑब्वियसली स्टेप बाय स्टेप ही ग्रो करते हैं और आपको भी जैसे लॉन्ग प्रोसेस, उसके लिए ज़रूरत है पेशेंस की। अब जो स्टेजेस मैंने आपको बताया आपको वहाँ पे अच्छे से पार्टिसिपेट करना है। अब आपको जो वर्ड्स में लिखा था वो तो मैंने समझा ही दिया, बट अब मेरे शब्दों में आपको बता दूँ, आपको पार्टिसिपेट कर, आपको ट्रायल्स देने हैं ए एफ एफ एक्रेडिटेड अकेडमीज़ में, आपको स्टेट एसोसिएशंस की जो लीग होती है जैसे एम एफ ए लीग हो गया आपका, अ, कर्नाटका का डिवीजन हो गया, मतलब जो आपके पंजाब लीग हो गया, आपको अपने स्टेट्स के जो अच्छे अच्छे लीग्स है जो एसोसिएशन से के थ्रू हो रहे हैं, ठीक है, जो ए एफ एफ से एक्रेडिटेड है, जो ए एफ एफ से रिकॉग्नाइज्ड है, उन कॉम्पिटिशन्स में आपका यूथ लीग हो गया, जिनके बारे में मैंने बात भी की और जिनके बारे में बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है, सबको लिस्ट नहीं कर रहा हूँ मैं, बट आप अंदाज़ा लगा लीजिए, आपको वहाँ पे ट्रायल्स देने की कोशिश करनी है और आपको ट्रायल्स मिस नहीं करने हैं, चाहे वो जितने भी, ठीक है, थोड़ा बहुत दूर होगा तो यू कैन मैनेज अपने करियर के लिए, आप यू हैव टू सेक्रीफाइस, आपको जाना चाहिए और प्रैक्टिस कीजिए, ऐसे नहीं कि ऐसे बिना प्रैक्टिस किए चले जाइए, मेहनत कीजिए तभी जाने का फ़ायदा भी होगा, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे, अ, you will face a lot of tough competition if you want to play for the country. आपको अगर Indian team में जाना है तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, अगर अच्छा लगा तो लाइक करना, नए हो चैनल सब्सक्राइब कर देना गाइस। मिलते हैं किसी और वीडियो में, पीस आउट।